हाई फ्रेंद्स इस प्रावसर कार्पिति वाचिंग मेरे चनल आज हम जो देख रहे हो एपिस्ट नबर 69 देख रहे हो जिसके वंदर हम देख रहे है पॉरा का पूरा आपका सब कियर है और मैं वही एजूम करके चल के यहां पर पूरा एक्स्प्लें करना हूँ कि आपने वह वह जो बाकी की फाज जो चीजे उसको अमिट कर रहा हूं ठीक है तो पहले वह देखे फिल यह देखे तो आपको समझ में आएगा अब इसको समझना नहीं अब इसको सिफ पढ़ जाना है तो मैं आप एक प्लेट ले रहा हूं जैसे कि मैंने पिछले एपिसोड में लिया हुआ है हर जगा पे इस टैसमेरी प्लेट है उसके उपर से अभी यह पास नहीं हो आए लेकिन उसके उपर से एक फ्लूड पास होन Venus घ्युड़ है उसको जैसलिए हुएए अब जैसे ही अब फ्लूड है तो प्लेट की ऊपर से पास होगा तो यहां पे एक बाउंड लेर बनेगा थीक है तो यह बाउंड इल्ए टो outdoors करा हुआ जिसको मैं बियुल दें नहीं आप आपको आपको deval bark रख मिलेगी इस और यहां पे जो velocity होगी, वो small u की boundary layer की बज़ा से, इसका velocity reduction होगा small u होगा, ठीक है, तो अब यहां पे हमें kinematic energy, अब यह स्रिफ कंसिडर करीं, वहां पे मुझे अगर kinematic energy red, यानि kinetic energy per unit time, अगर मुझे तुनना है जो कितना होगा, सो वो हो जाएगा 1 upon 1 half m2, यहां यहां यह मास्पूरेंट होगा, सो 1 half, मास्पूरेंट क्या आएगा, आपको बता है, row into area into velocity, row, area क्या हो जाएगा, dy into 1, क्योंकि width हमने 1 assume करके रखे है, तो dy, velocity small u हो जाएगी, क्योंकि boundary layer की वज़े से, सो यह मास्पूरेंट होगा, into velocity square, that is u square, small u square, सो यह मास्पूरेंट मिलते हैं, अब बच्चों, हम ऐसा assume करके चलते हैं, कि मालो कि यह जो strip है, उसमें से जो fluid fast हो रहा है, अगर यहां पर plate नहीं होती, तो यहां पर plate नहीं होती, तो इसी strip पे kinetic energy rate क्या हो, अगर plate नहीं होती, तो क्या होता, तो सबसे पहले चीज, force same mass pro rate रहा हूँ, मैं कोई अलग mass pro rate नहीं हो, force same mass pro rate, तो mass pro rate तो semi रहेगा, अगर plate नहीं होती, तो boundary layer नहीं होता, और boundary layer नहीं होता, तो हमारी velocity क्या होती, original ready, जो की capital U है, तो यहां पर capital U square हो जाएगा, तो loss कितना होगा, boundary layer की तो this minus this करना है, तो मैंने यहां पर लिखा है, लेकिन यह जो आपको loss मिलेगा, that is for only this dy thickness of plate, पर मुझे यह पूरे distance के लिए, जल पूरा distance को बोलते है, boundary layer thickness delta, तो यह delta distance के loss रहेगा, so total loss, इसका indication कर दूँगा, 0 to delta, so this is total loss of kinetic energy rate, ठीक है, अब इसको क्या करना है, हमें इसको compensate क करना है, देखो मैंने आपको पहले भी बताया कि जब यह velocity layer बनता है, इस तरीके से, तो आपकी velocity यह reduction हो जाती है, ठीक है, अगर यह layer नहीं बनता है, यानि velocity profile नहीं होती, boundary layer नहीं बनता, तो यह कुछ इस तरीके से होता, तो सभी की velocity क्या होगी, same होगी, लेकिन अभी velocity layer की आपको इतना डार्क वारा portion है, इसका loss हुआ है, यहाँ पे kinetic energy का loss हुआ है, तो यह जो loss है, इसको आपको compensate करना है, अब compensate कैसे करोगे, यह जो layer नहीं उसके उपर एक additional wall थीकनस है, additional distance लोगे, जिसको मैं बोलूँ का delta E, ठीक है, तो यहाँ पे जो velocity होगी, वो आपने boundary layer के उ आपको kinetic energy gain मिलेगा, वो कितना kinetic energy gain होगा, तो यहाँ पे जितना loss हुआ है, उतना ही उसको उपर जाके cover करतेगा, मालों कि यहाँ पे minus 5 का loss हुआ है, अब यहाँ पे delta E, उपर additional wall thickness होगे, तो यहाँ पे kinetic energy आएगा, इतना loss जितना ही होगा, लेकि रूप positive value होगी, plus 5 होगा, अब यहाँ आपको यह additional wall thickness लेगा, तो यह क्या हो जाहिए, गूंपंच्ट होजाएगा, तो delta E is the distance above the boundary layer, जिसकी वज़े से क्या हो, अगर क्या आपके distance above होगे ना, तो आपकी velocity originar हो जाएगी, आपको kinetic energy gain मिलेगा, जिसकी वज़े साब यह जो loss है उसको cover कर सक्तेगे, गु तो आपको यह additional wall thickness लेगी है ठीक है यह है तो अब इसके height किया है deltaE तो इसका पर सबसे बढ़े यहां पर kinetic energy नहीं है तो height deltaE into which one करतो तो यह area हो गया है density तो रोह रहेगा velocity का होगी orinal velocity क्योंकि आप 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 ले लेके उपपर तो capital U तो यह होगा mass flow rate into velocity का square so velocity is capital U है तो capital U square हो जाएगा अब मैंने यहां पर ध्यान से देख रहे हैं यहां पर loss क्यों वड लिखा हुआ है क्योंकि यह जो loss हो रहा है ना वही से हैं loss उपर है लेकिन हो प्लसम है यानि वो gain है आपका ठीक है इसलिए मैं यहां पर loss word यहां पर लिया हुआ है इसलिए आप दूश के loss word ले रहा हूंग यहां पर क्योंकि actually तो आपका gain है लेकिन वो gain कितना है यहां पर loss word उतना ही gain है वो plus मैं यह minus मैं तो यह neutral कर देगा उस compensate कर देगा आपका बसे ख़खे लिया है यहां पर लिख दिया है यह जो चीज है अब यहां पर dekow तो इनकम्प्रेसिबल फ्लो का तो देंसेटी कॉंसेट होगी, तो बाहर निकल जाएगी, यहां पर बाहर ले लिए, तो दोनों साट कैंसर हो जाएगी, रेल्टा एको सब्जेंक बना और जो आएगा वो आपका आंसर होगा, ठीक है, तो यह जो डिस्टेंस आया, उसको बोल और झाएगीी है, पोल झाराणी को जात्वाएगी।